आज के दिन की बात करें तो फिलाहल छोटा मोटे आफसाइट के साथ इस टॉक हमको इस वक्त देख सकते हैं 227.30 पेसे पर ट्रेड करता नजर आ रहा है 265 के लेवल से बड़ी गिरावर दिकाई देख सकता अपना सपोर्टे ने 220 का लेवल ब्रेकडाउन किया 215 के लेवल से बॉंस बैक किया यहां जो स्विंग ट्रेडिंग वाले जो अपना स्टॉप लॉस लेके चर रहे होगे 220 का लेवल उनको इस्टॉप लॉस को हिट कर आया गया और फिर उसके बाद यहां से इस्टॉप ने बॉंस बैक किया 215 के लेवल से तो यहां थोड़ा सा ट्रेपिंग का खेल किया गया हम जैसे रिटेल इन्वेस्टरों को ट्रैप करने के लिए लेकिन अब फंडामेंटली जानते हो अशोकली लेंड किस तरह से तो यह रिकोरी दिखा सकता है जब हम कोई भी अच्छे फंडामेंटली कमपनी में इन्वेस्ट करते हैं और इसमें गिरावट आती है तो गबराना नहीं है आगे ने बॉंस बैक देता हमको नजर आ सकता है और देख सकते हैं 215 की लेवल से उसके बाद लगातार बाइंग आमको अशोकली लेंड में देखने के लिए मिर रही है तो नीचे की वर अभी 224 इमीडेट सपोर्ट है नेक्स सपोर्ट 220 इससे पहले जहां से सपोर्ट लिया था और सबसे आखिरी सपोर्ट है जो लो है 215 का लेवल रहेगा अगर 215 का लेवल ब्रेकडाउन कर जाता है तो फिर IC कंडिशन में 200 टक का फॉल दिखा सकता है लेकिन दोस्तों चांस बन रहे अप ट्रेंड के बाउन्स बैक दिखा दिया है स्टॉक ने तो यहां से अब जो देख सकते हो इमीडेट टारगेट जो बनेगा 230 230 के ब्रेकड के बाद नेक्स 235 का लेवल जहां से हमको बड़ी बाइंग देखने के लिए मिली थी तो इस लेवल पर हमको रेजिस्टन्स फेस करता नजर आ सकता है यहां से छोटी मोटी गिरावट आती भी 228 230 तक का भी फॉल दिखा सकता है लेकिन अगेन बाउन्स बैक करके इस लेवल का ब्रेकड देखने के लिए मिलेगा फिर जो मेजर रेजिस्टन्स फेस करेगा 240 244 के पास करेगा निक्स तारगेट रहेगा और फिर इसी लेवल पर हमारी नजरे रहेगी यह जो हाई जहां से रिजेक्शन के बाद लगातार बड़ी गिरावट दिखाई थी अगर इस लेवल को ब्रेकड कर गया तो आगेन 260 से लेके 265 तक का जम दिखा सकता है फिर इसके बाद इस हाई क ब्रेकड के बाद निक्स जो मेजर रेजिस्टन्स फेस करेगा उटे 60-265 के लेवल पर करता नजर आ सकता है वीडियो एजुकेशन परपस के लिए कोई बाद से लिया होल्ड की सला नहीं दे रहे है अगर आप टिमेट अकॉंट ओपन करना जाते हो तो डिस्क्रिप्शन म झाल